दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं डॉक्टर सोनवीर सिंह, राजकीय पॉलिटेक्निक जानसठ मुजफ्फरनगर से आज के इस सेशन में आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के सेशन में हम आपके लिए लाए हैं Environmental Studies की परीक्षा की तैयारी। इसमें हम लगभग 50 प्रश्नों का, प्रश्नों को देखेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। अगर आप इन प्रश्नों को कर जाते हैं तो लगभग 80% से एबव मार्क्स लाने की संभावना आपको मिल जाती है। इससे पहले हमने micro processor and peripheral device के लिए भी आपको आ, सीरीज उपलब्ध कराई थी और आपने देखा होगा कि माइक्रो प्रोसेसर की सीरीज में लगभग 80% से ज्यादा क्वेश्चंस आपके हमारी क्वेश्चन बैंक से ऑलरेडी हैं, क्वेश्चन बैंक में दिए हुए हैं 80% से ज्यादा। और कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में भी आपको 60 से 70% क्वेश्चंस क्वेश्चन बैंक से मिले हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको Environmental Studies में भी लगभग 80% से ज्यादा प्रश्न मिलने की संभावना है। अगर आप इन प्रश्नों को तैयार कर जाते हैं तो आपको 80% से ज्यादा सिलेबस आपको मिलेगा और 80% से ज्यादा आपके मार्क्स उसमें आने की संभावना रहेगी। तो आइए शुरू करते हैं। Environmental Studies की अगर बात करें तो इसमें चैप्टर 1 जो है आपका वो इंट्रोडक्शन है, जिसमें पर्यावरण अध्ययन के बारे में परिचय है। दूसरा जो चैप्टर है वो एयर पोल्यूशन यानी कि वायु प्रदूषण पर संबंधित है। तीसरा जो चैप्टर है वो वाटर पोल्यूशन यानी जल प्रदूषण पर है। चौथा जो सब्जेक्ट है वो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, ठोस अपशिष्ट प्रबंध। चैप्टर 5 नॉइज पोल्यूशन, ध्वनि प्रदूषण। चैप्टर 6 एनवायरमेंटल लेजिस्लेशन यानी पर्यावरणीय कानून। और चैप्टर 7 है impact of energy usage on environment यानी ऊर्जा के उपयोग का पर्यावरण पर प्रभाव। ये बहुत ही उपयोगी विषय है, सभी ब्रांच के स्टूडेंट से पढ़ते हैं, लेकिन कुछ स्टूडेंट कुछ ब्रांचेज से थर्ड सेमेस्टर में पढ़ती हैं, कुछ ब्रांचेज से फोर्थ सेमेस्टर में पढ़ती हैं। तो ये सभी ब्रांचों के लिए उपयोगी विषय है। जो भी स्टूडेंट आज चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं उनसे निवेदन है कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बने बेल आइकन्स को क्लिक कर लीजिए, जिससे चैनल से संबंधित जो भी आपको नवीनतम जानकारी है वो आपकी स्क्रीन पर नोटिफिकेशंस के माध्यम से आपको मिलती रहेगी। तो अभी हम हर एक चैप्टर में जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे उन पे हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला चैप्टर है इंट्रोडक्शन, परिचय। तो सबसे पहला प्रश्न जो इसमें बनता है वो है पार, पारिस्थितिक संतुलन, जिसे बोलते हैं इकोलॉजिकल बैलेंस से के क्या अर्थ हैं। उन कारकों की विवेचना करें जो पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखते हैं। यानी ये बहुत वेरी इंपॉर्टेंट हमने लिखा हुआ है इसे, यानी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यानी पूरी पूरी संभावनाएँ आपको एक प्रश्न पारिस्थितिक पर मिलने की, यानी इकोलॉजी पर, इकोसिस्टम पर या इकोलॉजिकल बैलेंस, इकोसिस्टम पर आपको एक जरूर प्रश्न मिलेगा। दूसरा जो प्रश्न बनता है पारिस्थितिकी इकोलॉजी पर निर्वनीकरण यानी डिफॉरेस्टेशन के प्रभाव की विवेचना कीजिए। यानी देखिए ये भी दूसरा प्रश्न जो है वो भी पारिस्थितिकी पर ही डिपेंड है, इकोलॉजी पर निर्भर कर रहा है। इकोलॉजी में ये बताया है कि इकोलॉजी पर जो डिफॉरेस्टेशन होता है यानी निर्वनीकरण, जो वनों को जंगलों को जो काट कर काटा जाता है उसके आधार पर उसका क्या प्रभाव पड़ता है इकोसिस्टम पर, वो प्रश्न है। ये भी इंपॉर्टेंट कैटेगरी में है। पारिस्थितिक संतुलन के क्या अर्थ हैं, उन कारकों की विवेचना करें जिनके कारण पारिस्थितिक असंतुलन उत्पन्न होता है। यानी आप देखें पारिस्थितिक पे जो प्रश्न है वो तीन प्रश्न बने हैं। एक तो इकोलॉजिकल बैलेंस की बात पूछी गई है, इकोलॉजिकल बैलेंस होता क्या है, पहले प्रश्न में और तीसरे प्रश्न में दोनों में एक ही चीज पूछी है। उसके अलावा इसमें उन कारकों की विवेचना करनी है जो पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखते हैं, ठीक है। और तीसरे में यह पूछा है जो पारिस्थितिक असंतुलन उत्पन्न करते हैं, तो यानी आपको संतुलन बनाए रखने वाले फैक्टर क्या हैं और असंतुलन उत्पन्न करने वाले फैक्टर क्या हैं, उन दोनों को आपको पढ़ना है और दोनों में से किसी एक पर प्रश्न आपको जरूर मिल जाएगा। तो ये जो प्रश्न है आपका, ये आप देखेंगे तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पहला और इसी से तीसरा प्रश्न आपका बन जाता है। दोनों ही प्रश्न बहुत, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। डिफॉरेस्टेशन पे भी क्वेश्चन आने की संभावना काफी रहती है, तो इसको भी आप पढ़ेंगे। ये इंपॉर्टेंट कैटेगरी में, लेकिन ये पहला और तीसरा वेरी इंपॉर्टेंट कैटेगरी में, यानी वेरी इंपॉर्टेंट वाले को तो आपको छोड़ना नहीं है, हर हालत में पढ़ के जाना है। चौथा क्वेश्चन जो बनता है इसमें, पारे, आ, परितंत्र किसे कहते हैं, यानी कि इकोसिस्टम किसे कहते हैं, ठीक है, किसे कहते हैं। एक उदाहरण की सहायता से परितंत्र के विभिन्न घटक स्पष्ट कीजिए, ठीक है। इकोसिस्टम क्या होता है और एक एग्जाम्पल की सहायता से इसके इकोसिस्टम के डिफरेंट कंपोनेंट्स आपको एक्सप्लेन करने हैं, तो ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। पारिस्थितिकी तंत्र के विभिन्न घटक कौन-कौन से हैं, उनके कार्य बताओ। तो देखिए पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है, यानी इकोसिस्टम, परितंत्र हैं या पारिस्थितिकी तंत्र हैं, एक ही बात है, तो उसके घटक कौन-कौन से हैं, दूसरा प्रश्न ये बनता है। तो चौथा और पांचवा प्रश्न एक जैसे ही है, तो ये आप चौथा और पांचवा प्रश्न इंपोर्टेंट कैटेगरी में है। खनन एवं निर्वनीकरण यानी माइनिंग और डिफॉरेस्टेशन के प्रभाव पर टिप्पणी लिखिए। अगर हम खनन करते हैं या डिफॉरेस्टेशन करते हैं, यानी जंगलों को काटते हैं या खनन करते हैं, तो उससे प्रकृति, पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है, तो उस पर प्रभाव पर टिप्पणी लिखनी है। बहुत इंपोर्टेंट प्रश्न है ये, इसको जरूर आप पढ़ेंगे। उसके बाद अगला प्रश्न बनता है आपका, पहले वाले चैप्टर से काफी प्रश्न आते हैं, दो से तीन, दो प्रश्न लगभग पूरे मिलते हैं इसमें से। जैव विविधता के महत्व को समझाओ, इसके घटने को नियंत्रित करने की विधियों को बताइए। यानी जैव विविधता यानी बायोडायवर्सिटी, बायोडायवर्सिटी क्या होती है एक तो ये बताना है आपको इसमें, और इस बायोडायवर्सिटी को घटने की जो घटना है उसको, इस बायोडायवर्सिटी को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, उसे कौन-कौन से मेथड हैं, ये आपको इसमें एक्सप्लेन करने हैं। Write short notes on the following, निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। कौन-कौन से पर टिप्पणी आ सकती है? जैव अवकरणीय जिसे बायोग्रेडेबिलिटी बोलते हैं, दूसरा है आपका जैव कवकनाशक, जिसे बायो फंग-, अ, फंगीसाइड बोलते हैं, बायो फंगीसाइड। और तीसरा है कंपोस्टिंग, ठीक है। इनमें से जो है वो शॉर्ट नोट जरूर आता है और उन पर क्वेश्चन भी आ सकता है, तो उनको टॉपिक को जरूर पढ़ना है आपको। अगला जो प्रश्न बनता है, ओजोन की परत के अवक्षय के क्या कारण हैं, दीर्घकाल में ऐसे अवक्षय के फलस्वरूप होने वाले परिणामों को स्पष्ट करो। यानी ओजोन की परत में जो डिग्रेडेशन होता है, अवक्षय होता है, वो, वो क्या कारण है उसका होने का, एक तो ये बताना है, और दीर्घकाल में इस अवक्षय के होने के कारण क्या परिणाम हो सकते हैं उस पर बात करनी है। तो ओजोन लेयर में जो ओजोन लेयर में होल हो जाता है या ओजोन लेयर कहीं पर पतली हो जाती है तो उसका क्या प्रभाव पड़ता है पर्यावरण पर, उसको आपको इसमें एक्सप्लेन करना है। देन, अ, दसवां प्रश्न है, अ, write short notes on, uh, the following, जैव अवकणीय बायो, ये तो हो ही गया, बायोडिग्रेडेबिलिटी, बायो फंगीसाइड, कंपोजिट और जैव कीटनाशक, इंसेक्टिसाइड्स, ठीक है, एक इसमें जैव, अ, कीटनाशक और बढ़ गया है, तो ये आपका शॉर्ट नोट्स हैं, ये हम डिस्कस कर चुके हैं उसमें। अगला जो प्रश्न बनता है इसमें, वनों की कटाई के मुख्य कारण क्या है, ठीक है, वनों को क्यों काटा जाता है, उसके कारण क्या है, वो आपको इसमें एक्सप्लेन करने हैं, ये इंपॉर्टेंट कैटेगरी में है। अगला प्रश्न जो बनता है, ओजोन के क्रमिक ह्रास के प्रमुख कारण क्या हैं, ठीक है, उसका जो क्रमिक ह्रास होता है, इसमें जो विघटन होता है या जिसे अवक्षय कहते हैं, वो होने के कारण क्या है, वो कारण आपको इसमें एक्सप्लेन करने हैं। उसके बाद आते हैं हम चैप्टर टू पर। चैप्टर टू है आपका एयर पोल्यूशन, यानी कि वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण पर आधारित कौन-कौन से प्रश्न हो सकते हैं वो हम इसमें चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला जो प्रश्न है वायु प्रदूषण पर, वो आपका है वायु प्रदूषण के कारण तथा पर्यावरण पर उसके पड़ने वाले प्रभाव, उनकी विवेचना आपको करनी है, ठीक है, कौन-कौन से उसमें प्रभाव पड़ते हैं ये आपको सेकंड चैप्टर में बताना है। अगला क्वेश्चन देखिए, write short notes on the following. अब वायु प्रदूषण में और कौन-कौन से, अ, शॉर्ट नोट्स किस-किस पे आ सकता है? अम्लीय वर्षा, जिसे एसिड रेन बोलते हैं, अम्लीय वर्षा, ग्लोबल वार्मिंग, वायु गुणवत्ता मापन यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स, और ऑटोमोबाइल प्रदूषण जिसे बोलते हैं ऑटोमोबाइल पॉल्यूशन, ठीक है। ये चार टॉपिक हैं जिनमें शॉर्ट नोट्स भी आ सकता है, या सिंपल वो शॉर्ट नोट्स ना देखता है अम्लीय वर्षा से आप क्या समझते हैं, क्वेश्चन पूछ सकता है। Global warming, what do you understand by global warming, global warming से आप क्या समझते हैं, ठीक है। What is the need of air quality index, वायु गुणवत्ता मापन की आवश्यकता क्यों होती है, कुछ भी क्वेश्चन बन सकता है इस पे। बस ये है कि आपको ये टॉपिक पढ़ने हैं, क्वेश्चन जैसा हो आप आसानी से जवाब दे पाएँगे अगर उस टॉपिक के बारे में आपको जानकारी है। नेक्स्ट प्रश्न है, ऑटोमोबाइल प्रदूषण के नियंत्रण में यूरो थर्ड और यूरो फोर्थ की भूमिका पर टिप्पणी लिखिए। ठीक है, यानी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज में जो इंजन आए हैं जिसमें यूरो थर्ड और यूरो फोर, ठीक है, आ, इनका क्या प्रभाव रहा है प्रदूषण के नियंत्रण में। ठीक है, वायु प्रदूषण को इन्होंने कंट्रोल किया है कि नहीं किया, इसको आपको एक्सप्लेन करना है। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज में इंजन को देखा होगा, यूरो थर्ड और यूरो फोर, आ, इंजन आए थे, उन इंजन से प्रभाव क्या पड़ा था वायु प्रदूषण पर, वो आपको यहाँ पर करना है। ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, ये बताना है, एवं वायु प्रदूषण के विभिन्न स्रोतों का वर्णन करें, और व-, जो एयर पोल्यूशन है उसके सोर्स कौन-कौन से हैं उनको आपको इसमें एक्सप्लेन करना है। अगला है उद्योगों में वायु प्रदूषण नियंत्रण हेतु इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेशन की कार्यविधि स्पष्ट कीजिए। ठीक है, अब जैसे ये प्रश्न था आपका आ, आ, प्रदूषण के नियंत्रण के का-, कारक पूछे थे, उद्योग में वायु प्रदूषण नियंत्रण हेतु यानी इंडस्ट्रीज में वायु प्रदूषण एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए कौन-कौन से मेथड यूज किए जाते हैं ये पूछा जा सकता है आपसे, और ये कहा जा सकता है उनमें से किसी एक मेथड की एक्सप्लेन कीजिए। तो उसी में से यहाँ पर इन्होंने इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेशन की कार्यविधि स्पष्ट रूप से पूछी है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेशन जो मेथड है वायु प्रदूषण को कंट्रोल करने के लिए उसको पूछा है। अगला जो प्रश्न है, वायु प्रदूषण के तकनीकी उपाय पर टिप्पणी लिखिए। ठीक है, एयर पोल्यूशन का जो टेक्निकल उपाय है उसके, उस पर आपको यहाँ पर टिप्पणी लिखनी है। अगला जो प्रश्न बनता है इसमें, उद्योगों में प्रयोग होने वाले विभिन्न वायु प्रदूषण नियंत्रण संयंत्रों की परिगणना कीजिए। इसमें आपको विभिन्न वायु प्रदूषण नियंत्रण करने के लिए जो संयंत्र है उनको बताना है, उनमें से किसी एक कार्य का चित्र के साथ स्पष्ट कीजिए। जैसे पीछे वाले प्रश्न में आ, उन्होंने अभी ये देखें आप, पीछे वाले प्रश्न में हमने यहां बताया था इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेशन, ये वायु प्रदूषण को कंट्रोल करने के लिए एक संयंत्र होता है। ठीक है, प्रदूषण हेतु का ये होता है एक मेथड, तो इसको आप इस क्वेश्चन में भी एक्सप्लेन कर सकते हैं क्योंकि उसमें नाम नहीं दिया उन्होंने कहा किसी एक मेथड को आपको उसमें स्पष्ट उसका प्रेजेंट करना है। तो वायु प्रदूषण की मॉनिटरिंग व नियंत्रण पर टिप्पणी लिखिए, यानी एयर पोल्यूशन की मॉनिटरिंग और उसके कंट्रोल पर आपको यहां पर शॉर्ट नोट्स लिखना है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। अगला है वायु प्रदूषण का मानव स्वास्थ्य पर प्रभाव। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वायु प्रदूषण का हमारे स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है। अगला जो प्रश्न बनता है इसमें, कौन सी गैसें अम्ल वर्षा का कारण बनती हैं। तो देखो अगर अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन को अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया तो इस क्वेश्चन का भी जवाब दे पाओगे, क्योंकि उसमें बताया जाता है कि एसिड रेन किन गैस को, गैसों के कारण होती है। तो यहाँ पर केवल यही पूछा है कौन सी गैसें हैं जिनकी वजह से एसिड रेन होती है। अम्लीय वर्षा एक परेशानी क्यों है। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एसिड रेन पे मोस्टली प्रश्न या शॉर्ट नोट्स आ जाता है।
अगला प्रश्न है, नाइट्रोजन व गंधक से होने वाले प्रदूषण को समझाइए एवं साइक्लोनिक स्क्रबर को समझाइए। यानी आपको नाइट्रोजन और गंधक से कौन सा प्रदूषण होता है, वायु प्रदूषण, कौन सा प्रदूषण होता है उसे समझाना है, और साइक्लोनिक स्क्रबर क्या होता है उसको भी आपको एक्सप्लेन करना है। धुआँ और स्मॉग में क्या अंतर है ये स्पष्ट करना है आपको, यानी धुएँ में और स्मॉग में क्या डिफरेंस है, ठीक है। अगला चैप्टर आता है आपका three, water pollution. Water pollution से कौन से प्रश्न बन सकते हैं इंपोर्टेंट? पीने के पानी की गुणवत्ता के भारतीय मानक पर टिप्पणी लिखी है, यानी हमारे भारत में कोई पानी पीने योग्य है कि नहीं है, उसके क्या मानक हैं, हमें कैसे पता लगेगा कि ये पानी पीने योग्य है या नहीं है, उसके बारे में आपको लिखना है। अगला जो प्रश्न बनता है, घरेलू तथा औद्योगिक अपशिष्ट जल। अपशिष्ट का मतलब होता है वेस्ट जल, यानी वेस्ट वाटर के प्रमुख लक्षण और स्पष्ट करें। यानी घरों से जो पानी वेस्ट होता है, जैसे नहाने में, कपड़े धुलने में, ठीक है, ये जो वेस्ट वाटर है, ठीक है, उसके लक्षण क्या है। और एक वेस्ट वाटर आपका निकलता है इंडस्ट्री से, जिसमें केमिकल्स भी मिले होते हैं, केमिकल रहित, केमिकल रहित, केमिकल रहित नहीं कि केमिकल सहित पानी कहेंगे, जिसमें केमिकल मिक्स होते हैं। तो इंडस्ट्री से जो पानी निकलता है, यानी घरेलू घर से और इंडस्ट्री से जो वेस्ट वाटर है, उसके प्रमुख लक्षण क्या हैं वो स्पष्ट करने हैं आपको। अगला जो प्रश्न बनता है, <clears throat> जल प्रदूषण के क्या कारण हैं, भविष्य में जल प्रदूषण कम करने हेतु संभव उपाय बताएँ। ठीक है, एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि जल प्रदूषण से आप क्या समझते हैं, जल प्रदूषण क्या होता है। फिर उसमें पूछ सकता है जल प्रदूषण के कारण क्या हैं, किस कारण से जल प्रदूषण होता है, और भविष्य में जल प्रदूषण को कम करने के लिए क्या-क्या उपाय आप बता सकते हैं। अगला जो प्रश्न है, बीओडी को परिभाषित कीजिए, बीओडी जल प्रदूषण को कैसे निर्धारित करता है। ठीक है, पहले तो बीओडी को आपको डिफाइन करना है और बीओडी जल प्रदूषण को कैसे निर्धारित करना है ये आपको बताना है। अगला प्रश्न बनता है, अपशिष्ट जल के भौतिक, रासायनिक तथा जैविक लक्षण लिखिए। यानी जो वेस्ट वाटर है उस वेस्ट वाटर का फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल तीनों कैरेक्टरिस्टिक आपको इसमें बतानी है। ठीक है, यानी वेस्ट वाटर की फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक क्या होगी, केमिकल कैरेक्टरिस्टिक क्या होगी और बायोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक क्या होगी, तीनों को आपको एक्सप्लेन करना है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये 29 भी। एक प्रवाह चित्र की सहायता से अपशिष्ट जल शोधन संयंत्र में विभिन्न इकाइयाँ जिस क्रम में लगाई जाती हैं प्रस्तुत कीजिए, प्रत्येक इकाई का उद्देश्य लिखिए। सिंपल है कि एक प्रवाह चित्र की सहायता से अपशिष्ट जल शोधन, ठीक है, यानी वेस्ट वाटर को जो आप प्योर करते हैं, प्योर शोधन, शोधन करते हैं उसका शोधन संयंत्र, यानी एक तरह से वेस्ट वाटर मैनेजमेंट, जिसके द्वारा हम जो अशुद्ध जल है उसको शुद्ध करते हैं, ठीक है। तो अपशिष्ट जल जो है उसके शोधन का जो संयंत्र है, जो प्लांट होता है, उसमें कौन-कौन सी यूनिट लगी होती हैं, उनके पूरे क्रम में आपको बताना है, उसको बनाना है और उसके हर एक यूनिट इकाई का क्या उद्देश्य है, उसे क्यों लगाया जा रहा है, वो आपको करना है। तो एक तरह से इसका ब्लॉक डायग्राम बनाकर और आप उसे हर एक ब्लॉक को एक्सप्लेन करेंगे। अगला प्रश्न बनता है, निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। जल स्तर का नीचे होना, जल स्तर वाटर लेवल अगर नीचे हो जाता है वो क्या है? नगर पालिका प्रदूषण, जल धाराओं का स्वशोधन, ठीक है, जल धाराओं का स्वशोधन, ये सारे शॉर्ट नोट्स के टॉपिक हैं। अगला जो प्रश्न बनता है, औद्योगिक एवं जोखिमपूर्ण ठोस, अब जो चौथे चैप्टर पर आ गए हम, फोर्थ चैप्टर है आपका सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, ठीक है। थर्ड के बाद अगला है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, ठोस अपशिष्ट प्रबंध, ठीक है। जो सॉलिड वेस्ट होता है उसको कैसे मैनेज करते हैं हम, उसको कैसे मैनेजमेंट करेंगे उसका, इस चैप्टर में आपको ये पढ़ना है। तो इसमें पहला प्रश्न बनता है, औद्योगिक एवं जोखिमपूर्ण ठोस अपशिष्ट के प्रबंधन की विवेचना कीजिए। यानी इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियलिस्ट, इंडस्ट्री, औद्योगिक जो इंडस्ट्रीज में जोखिमपूर्ण ठोस अपशिष्ट होते हैं, जो, जो कि इंडस्ट्री में सॉलिड वेस्ट होते हैं, उनका प्रबंधन कैसे करते हैं उसकी विवेचना करनी है आपको। औद्योगिक उत्स्राव एफ्लुएंट का पुनः प्रयोग सुरक्षित निपटान पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है। यानी औद्योगिक में जो औद्योगिक उत्स्राव होता है उसको रिसाइकलिंग, उसकी एक तरह से पुनः प्रयोग कैसे करेंगे, सुरक्षित निपटान पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है आपको इसमें। जैव चिकित्सालय यानी बायोपेस्टिसाइड्स अपशिष्ट के प्रबंधन पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। जैव चिकित्सालय अपशिष्ट के प्रबंधन पर टिप्पणी लिखनी है। प्लास्टिक अपशिष्ट व इसके प्रबंधन पर टिप्पणी लिखिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। प्लास्टिक अपशिष्ट यानी जो प्लास्टिक वेस्ट होता है उसका मैनेजमेंट हम कैसे करेंगे, इस पर भी आपको टिप्पणी लिखनी है। अगला जो चैप्टर आता है fifth, that is noise pollution, जिसे कहेंगे ध्वनि प्रदूषण। ध्वनि प्रदूषण से आप क्या समझते हैं, पहला प्रश्न बनता है। इसके स्रोत कौन-कौन से हैं, संक्षेप में वर्णन कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ज्यादातर हमने क्वेश्चन वही रखे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप ये सारे प्रश्न कर जाएँगे तो मैं बिल्कुल आपको ये विश्वास दिलाता हूं, आश्वस्त करता हूं कि आपको लगभग 80 से 90% प्रश्न आप अटेम्प्ट कर पाएँगे। अगला जो प्रश्न बनता है, ध्वनि प्रदूषण के महत्वपूर्ण प्रावधानों को अंकित कीजिए। यानी रूल 2022 जो अधिनियम है उसमें ध्वनि प्रदूषण के जो प्रावधान है, महत्वपूर्ण प्रावधान, प्रावधान तो बहुत सारे होंगे उसमें, प्रोविजंस जो होंगे बहुत सारे होंगे, लेकिन आपको जो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं उनको आपको बताना है। अगला प्रश्न बनता है, ध्वनि प्रदूषण के स्रोत पर नियंत्रण करने हेतु क्या उपाय किए जा सकते हैं, ठीक है। यानी ऐसा सोर्स जहाँ से ध्वनि प्रदूषण हो रहा है उसको कंट्रोल करने के लिए कौन-कौन से उपाय हो सकते हैं, उसकी चर्चा आपको इस प्रश्न में करनी है।
अगला जो प्रश्न बनता है, ध्वनि प्रदूषण के स्रोत, उसके प्रभाव एवं नियंत्रण की विवेचना कीजिए। यानी कि ये प्रश्न ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें ध्वनि प्रदूषण के स्रोत, ये पहला वाला, ये वाला प्रश्न ऑलरेडी इसमें इन्वॉल्व है। ध्वनि प्रदूषण के स्रोत, उसके प्रभाव, यानी ध्वनि प्रदूषण का क्या प्रभाव होता है, कौन-कौन से सोर्स होते हैं और इनको कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, ये तीनों चीजें आपको इसमें एक्सप्लेन करनी है। अगला जो प्रश्न बनता है, पर्यावरण प्रदूषण एक लाइलाज बीमारी है, समझाइए। बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रदूषण, पर्यावरण प्रदूषण एक लाइलाज बीमारी है, ये समझाइए। क्या रिसाइकलिंग वास्तव में पर्यावरण के लिए फायदेमंद है? जो हम रिसाइकलिंग करते हैं यानी वेस्ट को जो मैनेजमेंट करते हैं, वेस्ट मैनेजमेंट, वो क्या पर्यावरण के लिए फायदेमंद है, इस पे आपको चर्चा करनी है। अगला जो प्रश्न बनता है, किस स्तर पर शोर ध्वनि प्रदूषण माना जाता है, यानी ध्वनि का वो कौन सा लेवल होगा, कौन सा स्तर होगा जिस पर वो प्रदूषण की कैटेगरी में आएगा। भारत में ध्वनि प्रदूषण का स्तर या ध्वनि दाब स्तर किस सीमा तक स्वीकार्य है, यानी हमारे इंडिया में ध्वनि प्रदूषण किसे कहते हैं, ऐसा कौन सा उसका लेवल है ध्वनि प्रदूषण का, या उसका दाब का स्तर कितना है जो स्वीकार्य है, अगर उससे ऊपर जाता है तो वो प्रदूषण की कैटेगरी में आ जाता है। सिक्स चैप्टर है आपका एनवायरमेंटल लेजिस्लेशन, पर्यावरणीय कानून। ठीक है, इस अध्याय में आप पर्यावरण से संबंधित जो भी सरकार के द्वारा जो कानून बनाए गए हैं, जिनका हम सभी नागरिकों को पालन करना होता है, उन कानूनों के बारे में इसमें आप पढ़ते हैं, उसी से संबंधित प्रश्न होंगे इसमें। राष्ट्रीय पर्यावरण नीति की विवेचना कीजिए, ठीक है, केंद्रीय हस्तक्षेप की क्या आवश्यकता है, ठीक है, यानी राष्ट्रीय पर्यावरण नीति क्या है, नेशनल एनवायरमेंटल रूल, ठीक है, जो पॉलिसी है, नीति, उसकी विवेचना करनी है आपको, और इसके लिए केंद्रीय हस्तक्षेप की क्या आवश्यकता है, ठीक है, एनवायरमेंटल या पोल्यूशन कंट्रोल के लिए ज्यादातर केंद्र सरकार का हस्तक्षेप रहता है, वो क्यों आवश्यकता है उसकी, ये आपको बताना है इसमें। पर्यावरण प्रबंध पद्धतियों की आवश्यकता पर प्रकाश डालिए, इनके उद्देश्य कौन-कौन से हैं, ठीक है, यानी एनवायरमेंटल मैनेजमेंट की जो भी मेथड है उसकी क्या आवश्यकता है, उसको आपको इसमें एक्सप्लेन करना है, और इसके उद्देश्य कौन-कौन से हैं उनकी चर्चा करनी है। अगला प्रश्न बनता है, हम पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 को एक छत्र अधिनियम के रूप में क्यों संदर्भित करते हैं, ठीक है, यानी जो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, ये हमारा जो अधिनियम है वो एक छत्र अधिनियम है, यानी कि एक तरह से अम्ब्रेला रूल है, यानी जिसको हम आ, एक तरह से इंपोर्टेंट मानते हैं, हमने सबका आधार मानते हैं, वो क्यों 1986 को एक छत्र अधिनियम के रूप में माना गया है, इसकी आपको चर्चा करनी है। अगला जो प्रश्न बनता है, भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए जलवायु परिवर्तन राष्ट्रीय कार्य योजना, जिसे NAPCC ठीक है, के विशिष्ट क्षेत्र क्या है, ठीक है, एनएपीसीसी के जो विशिष्ट क्षेत्र हैं वो क्या है। भारत सरकार ने जो जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना की थी उसके बारे में आपको बताना है। अगला प्रश्न बनता है, राष्ट्रीय हरित अधिकरण के कार्य लिखिए। राष्ट्रीय हरित अधिकरण के कार्य लिखिए, ठीक है। अगला जो प्रश्न चैप्टर आता है, impact of energy usage on environment, ऊर्जा के उपयोग का पर्यावरण पर प्रभाव, ठीक है। अगर हम एनर्जी का उपयोग करते हैं तो उसका पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये इस चैप्टर में आप पढ़ोगे। जैसे पहला प्रश्न इसमें बनता है, सुनामी आपदा पर अपने विचार लिखिए। इसमें वो कुछ भी पूछ सकता है आपसे, कोई भी ऐसी आ, ऐसी आ, आपदा है ना जो कि अचानक से आती है, ठीक है, प्राकृतिक आपदा हो सकती है या मैन मेड आपदा हो, आपदा हो सकती है, ठीक है, कोई भी ऐसा डिसास्टर, उस पर वो आपसे कोई भी विचार लगवा सकता है। जैसे भुज में भूकंप आया, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। इसमें कोई लेटेस्ट घटना ऐसी घटी हो जो एकदम से आपदा के रूप में आई, जैसे अभी महामारी कोविड नाइनटीन आया, वो भी एक आपदा थी, महामारी थी, तो उस पर आपके विचार पूछे जा सकते हैं। आपदा की परिभाषा लिखो, वह कैसे सृजित होती है, यानी कोई भी आपदा क्या होती है और वो कैसे सृजित होती है, कैसे उत्पन्न होती है, उसके जोखिम क्या है और उसकी विध्वंसक शक्ति क्या है, स्पष्ट करो। जैसे हम सुनामी की बात करें तो सुनामी जैसे आपदा क्या होगी ये आप बताओगे, और ये कैसे सृजित होती है, तो सुनामी को अगर लो तो सुनामी कैसे आई, ठीक है, उसके जोखिम क्या क्या थे और उसकी विध्वंसक शक्ति क्या थी, उसको आपको स्पष्ट करना है। राज्य आपदा प्राधिकरण के कर्तव्य एवं अधिकारों की विवेचना कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, काफी इंपॉर्टेंट है। राज्य आपदा प्राधिकरण जो स्टेट लेवल का जो प्राधिकरण होता है, अथॉरिटी होती है डिसास्टर मैनेजमेंट की स्टेट लेवल की, उसके क्या-क्या कर्तव्य हैं और क्या अधिकार हैं, इसकी आपको इसमें चर्चा करनी है। अगला जो प्रश्न बनता है, निम्न की केस स्टडी लिखिए। केस स्टडी में देखिए वो आपको कोई भी घटना दे सकता है, जैसे भोपाल गैस ट्रेजेडी आपदा, ठीक है, भोपाल में गैस ट्रेजेडी हुई थी, आ, उस पर पूछ सकता है आपसे। मुंबई में घटित मानव रचित आपदा, यानी कुछ आपदाएँ ऐसी होती है जो मानवों के द्वारा तैयार की जाती हैं। एक तो प्राकृतिक आपदाएँ होती हैं, ठीक है, जो अचानक से प्रकृति के द्वारा हुई हैं। कुछ ऐसी होती हैं जो नेचुरल हो जाती हैं, जैसे भोपाल गैस ट्रेजेडी है, ठीक है, ये एक आपदा थी। मुंबई में घटित मानव रहित आपदा, जैसे मान लो कोई आतंकवादी हमला हो गया तो वो मानव द्वारा किया गया तो मानव रचित हो गई। जैसे मुंबई में आतंकवादियों द्वारा 26/11/2008 में किए गए हमले की, ठीक है, तो इनकी केस स्टडी, इस केस स्टडी का मतलब है उससे हमें कुछ सीखने को मिलता है। केस स्टडी से हम क्या सारांश निकालते हैं वो हम इसमें बताते हैं। और भी इसमें कोई लेटेस्ट घटना आ सकती है, कोविड नाइनटीन की आ सकती है, कोविड नाइनटीन जो है वो भी एक आपदा के रूप में, तो इस पे आप क्या केस स्टडी, आपने क्या सीखा इससे, तो वो आपको इस तरह का कोई भी प्रश्न बन सकता है। अगला जो प्रश्न है, साइक्लोन्स की कार्यप्रणाली पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है, साइक्लोन्स की कार्यप्रणाली पर टिप्पणी लिखिए। तो ये आपके विभिन्न, अ, प्रश्न थे जो आपके इस, अ, चैप्टर से बनते हैं। So thank you, thank you very much, thanks for your patience. मैं दोबारा से कहूँगा एक बार कि जो भी स्टूडेंट चैनल से पहली बार जुड़े हैं उनसे निवेदन है कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बने बेल आइकन्स को क्लिक कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट्स और नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो इसे अपने जरूरतमंद और दोस्तों में, अपने कॉलेज ग्रुप में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे अधिक से अधिक छात्र इसको लाभान्वित हो सकें। ठीक है, क्योंकि काफी, अ, सारे, अ, छात्रों के मैसेजेस हमारे पास आ रहे हैं जो ये कह रहे हैं सर आपका वीडियो तो आया लेकिन हमने पता ही नहीं लगा कि वो, अ, अ, आया है, हम देख ही नहीं पाए, उसमें से काफी सारे क्वेश्चन आए थे। तो वो इसलिए नहीं पता लग पाता आपको क्योंकि आप बेल आइकन्स को क्लिक नहीं करते। आप बेल आइकन्स को जरूर क्लिक करें, जिससे कोई भी वीडियो आता है तो आपको स्क्रीन पर नोटिफिकेशन के माध्यम से पता लग जाएगा। So thank you, thank you very much, thanks for your patience, all the best, best of luck for your exam, exams, thank you.